Welcome back everyone. तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के हमारे सबसे बड़े मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा INDIA vs AUSTRALIA के बीच। लेकिन ये जो मैच होगा ना, ये ओडीआई नहीं है, ये टी ट्वेंटी मैच है। और टी ट्वेंटी मैच की देखिए बात ही अलग है, चाहे फैंटेसी की बेस से देख लो या फिर देखने के लाइव मैच देखने के बेस पे देख लो, मज़ा ही अलग आता है टी ट्वेंटी में। और इस बार ये जो मैच होगा ना इंडिया ऑस्ट्रेलिया का, इंडिया की टीम पूरी चेंज है। आपको जो वर्ल्ड कप के अंदर प्लेयर्स थे ना, रोहित शर्मा, विराट कोहली, बुमराह, शमी, कुलदीप, राहुल, कोई नहीं दिखेगा, पूरे नए प्लेयर खेलेंगे। मैं ये भी कह सकता हूँ टीम इंडिया गई है टीम बी के साथ। ऑस्ट्रेलिया के पास तो फिर भी मतलब पाँच छः प्लेयर हैं, जैसे मैक्सवेल, स्मिथ, स्टोइनिस, इंग्लिश और जेम्पा, ये कुछ प्लेयर हैं जो वर्ल्ड कप के अंदर भी स्क्वाड में थे और टी ट्वेंटी फॉर्मेट का ये जो मैच होगा इसमें भी अवेलेबल है, ठीक है। लेकिन इंडिया की तरफ से सारे के सारे नए प्लेयर आपको इस मैच में खेलते हुए देखने को मिलेंगे। अब सबसे पहला टारगेट होगा टीम इंडिया का, ऑस्ट्रेलियाई टीम को ये मैच ही नहीं बल्कि पूरी सीरीज हरा के फाइनल का बदला लेना। देखिए हालांकि फाइनल का बदला अगर ये पूरी सीरीज हरा भी देते हैं ना ऑस्ट्रेलिया को, तो भी कोई फ़र्क तो नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि बायलेटरल सीरीज ऑस्ट्रेलिया अगर हार भी जाती है ना तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बट एक हमको सुकून मिल जाएगा कि हाँ यार चलो कम से कम इनसे बदला तो लिया। तो काफ़ी बड़ा मैच है और काफ़ी इंपॉर्टेंट मैच है। और वीडियो को ध्यान से देखना, क्योंकि देखिए कौन इंडिया की तरफ से खेलेगा, ओपन कौन करेगा, क्योंकि ओपनर भी तीन तीन अवेलेबल है, ईशान किशन, यशस्वी जायसवाल, ऋतुराज गायकवाड़। कौन तीनों में से दो ओपन करेंगे, बॉलिंग अटैक में कौन कौन से मेन बॉलर होंगे, कौन डेथ में आएंगे, ऑस्ट्रेलिया की तरफ से क्या बैटिंग ऑर्डर होगा, कौन कौन से प्लेयर खेलने वाले हैं, सारी चीज़ें इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। और प्लस पॉइंट आपको बताना चाहूँगा, इस वीडियो को अगर आप ध्यान से देखते हो तो आप सबके लिए रहने वाला इस मैच के अंदर दस हज़ार का फ्री गिव अवे। और एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको मालूम होगा, जो फर्स्ट सेमीफाइनल था उसमें भी मैंने दस हज़ार का गिव अवे रखा था, जो सेकंड सेमीफाइनल था उसमें भी मैंने दस हज़ार का गिव अवे रखा था, और जो फाइनल था उसमें भी मैंने दस हज़ार का गिव अवे रखा था। और इस वीडियो में मैं आपको उन सारे गिव अवे विनर्स की लिस्ट अभी बताने वाला हूँ, लेकिन वो आखिरी में बताऊंगा। जैसे ये मैच से फिनिश हो जाएंगे ना हम लोग, फिर मैं आपको जो विनर्स आए हैं ना उन सब का पूरा प्रूफ बताऊंगा कि ये ये लोग विनर आए हैं और इन इन बंदों को प्राइज मिलने वाला है। और ये जो दस हज़ार का गिव अवे है ना, ये आप आराम से जीत सकते हो, बस इस वीडियो को पूरा देखना है आप लोगों को।
कैसे जीतोगे, करना क्या है वो आगे बता दूंगा मैं, उसमें आप बेफिक्र रहो। और जो पुराने विनर्स है उनका भी बताऊंगा, है ना। बस इतना ध्यान रखना, चाहे पुराने लोग हो चाहे पहली बार चैनल की वीडियो पे आए हो, कोई भी हो, जो ये दस हज़ार का गिव अवे है ना, ये किन किन लोगों के लिए जो चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर कर देना और वीडियो को भी लाइक कर देना। इस वीडियो पे हम लोग टारगेट लेते हैं, मैं ज़्यादा बड़ा टारगेट नहीं दूंगा, तीन हज़ार लाइक्स का। और ये कोई ज़्यादा बड़ा टारगेट नहीं है, तीन हज़ार लाइक्स कम से कम आप लोगों को करवाने हैं। और ये दस हज़ार का गिव अवे चले मैं यहीं पे क्लियर कर देता हूँ, फिर आगे और चीज़ें समझा दूंगा, ठीक है। ये दस हज़ार का गिव अवे उन, पता है किन लोगों को मिलेगा? पचास लोग तो वो लोग होंगे जो रेंडम सेलेक्ट किए जाएंगे, पचास लोग, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए आपने एक कमेंट किया, ठीक है, तो मैं ना पचास लोगों को सेलेक्ट करूंगा और उन पचास लोगों को प्राइस देने वाला हूं। कितने? पाँच हज़ार रुपये। और बचे कितने? दस हज़ार का गिव अवे था, बचे कितने? पाँच हज़ार रुपये बचे ना। तो अब मैं दस और लोगों को सेलेक्ट करूंगा। अब ये जो लोग होंगे ना, ये वो लोग होंगे जिनके कमेंट पे सबसे ज़्यादा लाइक होंगे। जैसे आपने कोई कमेंट किया और आपके कमेंट पे सबसे ज़्यादा लाइक है, तो आप लोगों को फ्री में मिलने वाले हैं पाँच हज़ार। लेकिन ये ध्यान देना, ये जो पाँच हज़ार होंगे ना, ये अकेले के नहीं होंगे, ये दस लोगों के हैं। और दस लोगों में अगर मैं काउंटिंग करता हूँ तो पर यूजर कितने आ गए? पाँच सौ रुपये फ्री में आप लोगों को मिलने वाले हैं, अगर आपके कमेंट पे सबसे ज़्यादा लाइक होते हैं तो। और इवन मैं आपको ये और छूट देता हूँ कि आपके कमेंट पे आप खुद भी लाइक बढ़ा सकते हो, इससे बेहतर कोई चीज़ आपको कोई देने वाला नहीं होगा। तो यानी कि टोटल गिव अवे कितने लोगों का होगा? साठ लोगों का। प्राइस दस हज़ार का है। पुराने गिव अवे के विनर्स अभी आगे बताऊंगा, क्योंकि उसमें तो फिर क्या होगा, लंबी वीडियो हो जाएगी, तो एंडिंग में मैं विनर्स का बता दूंगा। बस इतना ध्यान रखना, गिव अवे ओनली फॉर दोस्त जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब करके रखा है और जो वीडियो को लाइक करेंगे। चलिए आगे हम हमारी कहानी को कंटिन्यू करते हैं मैच की। गिव अवे का तो पता नहीं कौन जीतेगा कौन नहीं जीतेगा, क्योंकि रैंडमली सेलेक्ट किए जाएंगे, तो किसी का नंबर आए किसी का नहीं आए, है ना। बाकी देखिए Telegram से अगर आप नहीं जुड़े हो ना, तो मेरी जो फाइनल टीम होगी स्मॉल लीग की, वो Telegram पे मिलने वाली है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और देखिए Telegram की अगर मैं बात करता हूँ ना, तो जो जो लोग जुड़े हुए हैं उनको तो मालूम ही होगा कि मेरी विनिंग्स कितनी आती है। देखिए मैं इन्वेस्टमेंट करता हूँ लाखों में और प्रॉफिट भी उठाता हूँ लाखों का। ये एक छोटी सी वीडियो क्लिप दिखाई थी मैंने आप लोगों को, जिसके अंदर केवल तीन मैच के अंदर दो ही मैच में पैंतालीस लाख की मेरी विनिंग है। ऐसा हो सकता है आपको यकीन ना हो, तो मैंने वीडियो में आपको सारी चीज़ें दिखा रखी है, आप जाओगे तो दिख जाएगा। वहीं पे बासठ लाख का वॉलेट मनी का प्रूफ है, देखिए, जो Telegram से जुड़े हो उनको तो मालूम ही होगा, जो नहीं जुड़े हो उनके लिए नई चीज़ होगी। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और अब आप पूछोगे कि भाई चलो मैं Telegram तो ज्वाइन कर लूँगा, लेकिन मुझे ज्वाइन क्यों करना है? तो ज्वाइन करने का रीज़न ये है, इस मैच की फाइनल जो टीम होगी ना वो Telegram पे मिलेगी, साथ में जो फाइनल लाइनअप होगी वो Telegram पे मिलेगी, जो बैटिंग ऑर्डर होगा वो Telegram पे मिलेगा, और प्लस पॉइंट जो पिच रिपोर्ट होगी वो भी Telegram पे मिलने वाली है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दिया हुआ है, जरूर ज्वाइन कर लेना। देखिए ये जो मैच होगा ना विशाखापट्टनम पे होगा, जहां पे वर्ल्ड कप के कोई मैचेस नहीं खेले गए हैं, ध्यान रख के चलना, ठीक है। विशाखापट्टनम पे अभी आंध्रा टी ट्वेंटी लीग का एक मैच खेला गया था, बहुत सारे मैच खेले गए वैसे तो, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि यहाँ पे टी ट्वेंटी मैचेस के लिए वेन्यू है ये, और बहुत मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ क्योंकि ऑस्ट्रेलिया भी काफ़ी अच्छी टीम है और इंडियन टीम भी काफ़ी अच्छी टीम है। तो कम से कम 160 से 170 का स्कोर आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा, चाहे कोई सी भी टीम बैटिंग करे। और इतने स्कोर के बेस पे ही आपको कॉम्बिनेशन बनाना है, ठीक है। आखिरी जो मैच यहाँ पे खेला गया था ना उसमें 14 विकेट गए थे, और 14 विकेट में आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि 8 विकेट लिए थे स्पिनर्स ने और 6 विकेट लिए थे पेसर्स ने। बाकी पिच रिपोर्ट सबसे इंपॉर्टेंट होगी कि भाई कहाँ पे ये मैच खेला जा रहा है, है ना, फिर वो उसी हिसाब से आपको कॉम्बिनेशन बनाना है। क्योंकि देखिए आपको पता होगा ग्राउंड के अंदर एक पिच नहीं होती है, किसी में 3, किसी में 4, किसी में 5, किसी में 6, अलग अलग टाइप की पिच होती है। अब जिस पिच पे वो मैच खेला जाएगा वो कहाँ पे होगा वो इंपॉर्टेंट होगी। तो अभी फिलहाल में अगर वो लास्ट वाली पिच पे मैच होता है ना तो स्पिनर्स आपके लिए मस्ट नीडेड होंगे, ये ध्यान रख के चलना, ठीक है। और बाकी तो फिर फाइनल पिच रिपोर्ट बता ही दूंगा मैं आप लोगों को। देखिए इंडिया और साउथ अफ्रीका का एक मैच हुआ था जिसमें इंडिया, ये टी ट्वेंटी मैच है, ध्यान देना, जिसमें इंडिया की टीम जीती थी। और फिर इंडिया ऑस्ट्रेलिया का मैच हुआ जिसमें ऑस्ट्रेलिया की टीम जीती, और श्रीलंका और इंडिया का मैच हुआ जिसमें इंडिया की टीम जीती थी। ये पिछले 3 मैच है और यहाँ पे आपको कॉमन चीज़ देखने को मिलेगी कि देखिए कितना कम स्कोर हो रहा है, ज़्यादा स्कोर नहीं हो रहा है ना, बहुत कम स्कोर हो रहा है। तो बॉलिंग विकेट के हिसाब से, मतलब ज़्यादा बॉलिंग भी नहीं बोलूँगा मैं, क्योंकि टीम इंडिया और ऑस्ट्रेलिया में अच्छे खासे प्लेयर्स हैं। अभी श्रीलंका की टीम तो वैसे ही बहुत कमज़ोर है, तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ पे तो क्या उम्मीद लगाए हम, तो बयासी पर ऑल आउट होना नॉर्मल है वहाँ पे तो। लेकिन इंडिया ऑस्ट्रेलिया का जैसे ये मैच ले लो, ज़्यादा स्कोर तो नहीं हुआ ये, बट स्टिल ये वाला इतना गंदा सीन तो नहीं हुआ ना। और फिर अभी वाले मैच में तो और भी अच्छे प्लेयर अवेलेबल है। तो मैं तो ये बोलूँगा कि बॉलर्स को फेवर तो करना, बट ये बिल्कुल ऐसा भी मत करना कि पूरे ही बॉलर के फेवर में टीम बना लो।
विनिंग रेशो की बात आती है 50-50 का आंकड़ा है, इंडियन टीम के भी 50 परसेंट है और ऑस्ट्रेलियाई टीम के भी 50 परसेंट है। रिसेंट फॉर्म का देखिए आपको पता होगा कि ऑस्ट्रेलिया फाइनल मैच जीत के आ रही है, इंडियन टीम केवल एक मैच आ रही है और वो है फाइनल, बाकी तो लगातार बैक टू बैक विनिंग है। देखिए प्लेइंग इलेवन की मैं बात करता हूँ ना, तो यशस्वी जय, देखिए एक चीज़ मुझे बड़ी गंदी लगी और पर्सनली मुझे लगती है किस किस को लगी ये बताना जरूर यार, संजू सैमसन डिजर्व करता ही नहीं करता सेकंड टीम के अंदर। टीम इंडिया की ये बी टीम है, यहाँ संजू सैमसन नहीं होगा तो भाई कहाँ पे होगा यार। ईशान किशन की जगह आराम से वो प्लेइंग इलेवन में आ सकता था। अब ईशान किशन वन डाउन पता नहीं, देखते हैं बैटिंग ऑर्डर क्या होता है। वैसे देखिए गायकवाड़ और जायसवाल ओपन करेंगे टीम इंडिया की तरफ से, ईशान वन डाउन, या अगर ईशान नहीं खेलते हैं तो फिर जितेश शर्मा खेलेंगे क्योंकि विकेट कीपर कोई तो खेलेगा ना भाई। और फिर यहाँ पे राहुल, ये क्या नाम है, तिलक वर्मा आ सकते हैं, बट मैंने मेंशन नहीं किया तिलक वर्मा को। सूर्य कुमार यादव, शिवम दुबे, रिंकू सिंह, वाशिंगटन सुंदर, अक्षर पटेल, रवि बिश्नोई, प्रसिद्ध और अर्शदीप सिंह। मैंने दो ही पैसर्स को टीम में लिया और रीज़न ये क्योंकि ये विकेट थोड़ा स्लो होता है और यही रीज़न है कि तीन तीन मैंने स्पिनर्स को टीम के अंदर इंक्लूड किया है। तीसरा पैसर शिवम दुबे इस टीम इंडिया से बॉलिंग करने वाला है। ये लाइनअप है बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग। टीम इंडिया में तीन तीन लेफ्टी है, इस चीज़ का ध्यान रख के चलना है। स्लो विकेट पे लेफ्टी राइटी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। बाकी उसके अलावा बेंच में तिलक है, जितेश है, मुकेश और ओवेश खान, प्रसिद्ध कृष्णा, वाशिंगटन सुंदर और अर्शदीप सिंह, ये तीनों में से कोई दो पावर प्ले में आएंगे और अर्शदीप और प्रसिद्ध कृष्णा डेथ में आने वाले हैं। अब देखिए इस वेन्यू पे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखते हैं। जायसवाल का पहला मैच होगा अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया और प्लस में वेन्यू पे भी। गायकवाड़ ने इस वेन्यू पे एक मैच खेला है जिसमें 57 रन का स्कोर है और वेन्यू के अलावा ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट पहला match against Australia T twenty format का ईशान किशन भी पहला मैच खेलेंगे और वहीं वेन्यू पे 54 रन का स्कोर। सूर्य कुमार यादव ने ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट तीन मैच खेले जिसमें एक में जीरो है और उससे पिछले मतलब बाकी के दो मैच में बहुत अच्छा स्कोर है। वेन्यू पे इनका पहला मैच होगा। शिवम दुबे पहला मैच वेन्यू और अगेंस्ट, रिंकू सिंह का भी पहला मैच होगा। सुंदर ने मैचेस खेले जिसमें दो विकेट है आखिरी मैच वेन्यू पे पहला। अक्षर पटेल ने मैचेस खेले और अक्षर पटेल का रिकॉर्ड देखिए भाई, क्या आउटस्टैंडिंग रिकॉर्ड है। और अक्षर पटेल देखिए जिस तरीके का ये विकेट है ना, ये ऐसा प्लेयर है जिसको आप गलती से भी ड्रॉप मत कर देना। और ये मैं अपने मन से भी नहीं कह रहा हूं, विकेट स्लो है प्लस में अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया बहुत सॉलिड रिकॉर्ड है भाई बंदे का। और इस वेन्यू पे भी इन्होंने एक विकेट निकाला हुआ है। तो अक्षर पटेल को मैं आराम से ट्रम्प कार्ड बोल सकता हूं। थोड़ा आप रिस्क लेने वाले बंदे हो तो आपको जरूर पिक करना है। बिश्नोई देखिए रिकॉर्ड मतलब खेला नहीं है ना अगेंस्ट, लेकिन फिर भी मैं बिश्नोई को आपको बोलूंगा कि आप कंफर्म टीम में लो, क्योंकि इंडियन टीम में कुलदीप के बाद अगर कोई बेस्ट स्पिनर है तो वो यही है, बिश्नोई, बहुत ही शानदार स्पिनर। अक्षर पटेल वगैरह तो फिर भी ऑलराउंडर रोल अदा करेंगे, बाकी बिश्नोई मेन बॉलिंग का ही काम करेगा। बाकी प्रसिद्ध और अर्शदीप सिंह ये दोनों मस्ट नीडेड है, और स्पेशली जब टीम इंडिया पहले बॉलिंग करे, क्योंकि पहले बॉलिंग करेगी तो फिर भाई डेथ में आएंगे और डेथ में आके विकेट ले जाए ऐसा बहुत कम होता है। ये बेंच के प्लेयर है जिसमें अगर आप देखोगे ओवेश खान ने इस वेन्यू पे मैच खेला है, बाकी सबका पहला पहला मैच होगा हर जगह पे। सेकंड टीम है ऑस्ट्रेलिया की टीम, यहाँ से Travis Head, Josh Inglis. Inglis इस मैच में मोस्ट लाइकली ऑस्ट्रेलिया की तरफ से ओपन करेंगे, ये ध्यान रख के चलना टीम बनाने से पहले, ठीक है। बाकी फाइनल लाइनअप क्या आती है वो भी देखते हैं, क्योंकि मैथ्यू वेड भी इनके पास ओपनर है और इंग्लिश भी। अब मैथ्यू वेड तो ओपन तो करते हैं, लेकिन भाई जब दो दो ओपनर, ट्राविस हेड तो ओपन कंफर्म करेगा, ये तो कंफर्म है कि हेड तो ओपन करेगा, बाकी इंग्लिश और वेड में कोई एक करेगा। अब पॉसिबिलिटी ये है कि भाई टीम कैप्टन जो है वो कौन है, मैथ्यू वेड है, तो इंग्लिश को ओपनिंग में आना चाहिए, क्योंकि इंग्लिश मोस्ट चांस रखता है ओपनिंग के। मैथ्यू वेड तो यहाँ पे भी बैटिंग कर सकता है, बट इंग्लिश का टी ट्वेंटी में ओपनिंग करना बहुत ही बेहतर रह सकता है ऑस्ट्रेलिया के लिए। स्टीव स्मिथ वन डाउन, जो सबसे बेस्ट पोजीशन है इनके, मैक्सवेल सेकंड डाउन, फिर Tim David, Matthew Wade, Stoinis, Zampa, Behrendorff, Sean Abbott, Nathan Ellis. देखिए यहाँ पे एक काम हो सकता है और वो ये कि मार्कस स्टोइनिस की जगह पे तनवीर सांगा और मैथ्यू शॉर्ट में से कोई एक खेल सकता है। और मैथ्यू शॉर्ट अगर खेल, देखिए एक चीज ध्यान देना, इंडियन टीम में तीन तीन लेफ्टी है, तो मैक्सवेल अगर एकमात्र ऑफ ब्रेक बॉलर रहता है ना, तो इससे बेस्ट चॉइस कैप्टनसी का कोई नहीं रहेगा। तीन तीन लेफ्टी है और वैसे भी बॉलिंग अभी कर रहा है हालिया दिनों में, तीन लेफ्टी का मतलब है हाई पॉसिबिलिटी चार ओवर के, और चार ओवर का मतलब है मस्ट नीडेड कैप्टन। और अगर मैथ्यू शॉर्ट नहीं खेलता है ना तो फिर तो सबसे बेस्ट चॉइस ही कैप्टन का यही होगा, क्योंकि मैथ्यू शॉर्ट खेलेगा तो फिर वो सेकंड ऑप्शन बन जाता है ना ऑफ ब्रेक का। तो यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि स्टोइनिस की जगह पे, वैसे नीड नहीं होनी चाहिए स्टोइनिस की जगह पे सांगा इस मैच में आपको देखने को मिल सकता है। Nathan Ellis, Behrendorff, Sean Abbott expected है पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे। नाथन एलिस, बेहरेनडॉर्फ और एबट डेथ में आएंगे। रिचर्डसन में भी इस मैच में खेल ले, हालांकि पॉसिबिलिटी काफ़ी कम है। ट्राविस हेड का अगेंस्ट इंडिया टी ट्वेंटी में भी ठीक ठाक रिकॉर्ड है, वेन्यू पे मैक्सिमम प्लेयरों का पहला मैच होगा, इंग्लिश का भी पहला मैच होगा और स्मिथ का भी पहला मैच होगा। बाकी मैक्सवेल ने इस वेन्यू पे एक मैच खेला है जिसमें 56 का स्कोर है और अगेंस्ट इंडिया, ये सब प्लेयरों का टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड है, ध्यान रख के चलना, ठीक है। बाकी टीम डेविड है अगेंस्ट इंडिया एक मैच में 54, फिर ट्वेल्व सॉरी टू, फिर 18, वेन्यू पे पहला, मैथ्यू वेड का पहला, मैथ्यू वेड का अगेंस्ट इंडिया बहुत सॉलिड रिकॉर्ड है और अगर ये ओपनिंग में मेंशन होता है ना मस्ट नीडेड प्लेयर की कैटेगरी में आएगा, ध्यान रखना। स्टोइनिस की बात आती है, ठीक ठाक प्लेयर है, अब क्योंकि बॉलिंग के चांस कम हो जाते हैं इस वेन्यू पे स्पेशली, और फिर ये वैसे भी मैन पेसर्स के रूप में खेलेंगे भी नहीं। एडम जिम्पा बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर और अगेंस्ट इंडिया ठीक ठाक इनका रिकॉर्ड भी है। वेन्यू पे भी एक मैच खेला है जिसमें विकेट है। बैरनड्रोफ का भी रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है सिवाय इस मैच के, बाकी सब में विकेट है। वेन्यू पे भी एक विकेट इन्होंने लिया हुआ है। एबट और एलिस की बात आती है, एलिस ने अगेंस्ट इंडिया तीन विकेट निकाले और एबट की बात आती है तो एक विकेट इनको मिला है। बाकी जो चार मैच हैं उनमें एक और तीन में फ्लॉप। वेन्यू पे पहला मैच होगा। रिचर्डसन एक मैच खेला इंडिया के अगेंस्ट जिसमें विकेट लेस है और स्पेंसर जॉनसन और बाकी जितने भी प्लेयर है मतलब उनका पहला मैच होगा। अभी हम बात कर लेते हैं गिव अवे की। देखिए गिव अवे बहुत सिंपल है, अभी बता दिया है मैंने गिव अवे कि आप लोगों में से जो वीडियो देख रहे हो मैं साठ लोगों को सेलेक्ट करूंगा। पचास लोग तो वो होंगे जो रैंडम लकी कमेंट में आने वाले हैं। आप कमेंट करो, आपको प्राइज कंफर्म मिलने वाला है, ठीक है। दस लोग मैं वो सेलेक्ट करूंगा जिनके कमेंट पे सबसे ज़्यादा लाइक आने वाले हैं। चलो मैं आपको है ना पुराने गिव अवेज भी दिखा देता हूँ, फिर मैं आपको टीम वगैरह भी दिखा दूंगा, ठीक है। पुरा, पुराने जो गिव अवेज है वो भी मैंने निकाल के रखे हैं, मैं दिखा देता हूँ आपको डायरेक्टली, ठीक है। थोड़ा सा वीडियो लंबा होगा बट चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए मैं भी आपको दिख रहा होगा शायद, देखिए मैं दिखा देता हूँ, ठीक है, दिखा है। तो देखिए यहाँ पे ये दिख रहा है इंडिया और न्यूजीलैंड Dream11, इंडिया और न्यूजीलैंड का जो मैच था ना, ठीक है, सेमीफाइनल, फर्स्ट सेमीफाइनल, उसके जो गिव अवे के विनर्स हैं वो ये रहे। सब देख लो ताकि यार बाद में क्या है दिक्कत ना हो, आप सब लोग देख सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे सारे विनर्स को आप लोग देख लो, जो जो विनर आए ना भाई, मेरी रिक्वेस्ट है उस बंदे से कि यार अपना नंबर कमेंट कर दे। फिर बाद में अगर आप बोलोगे कि यार भाई आप प्राइज़ नहीं देते हो, आप ये नहीं करते हो, आप वो नहीं करते हो, तो फिर भाई मेरी कोई गलती नहीं होगी, ठीक है। मैं पहले ही क्लियर कर दूँ, जितने भी बंदे विनर्स हैं ना सब मैंने आ, मतलब निकाल के रखे हैं, ठीक है। ये इंडिया और न्यूजीलैंड का मैच है और इसके अलावा भी जो विनर्स हैं ना वो भी मैं बता दूंगा, पहले एक बार ये क्लियर हो जाए, ठीक है। थोड़ा लंबा जो होगा वीडियो बट चलेगा, वीडियो लंबा तो चल जाएगा, ठीक है। ये तो होगा इंडिया न्यूजीलैंड का। उसके बाद मैच था, और देखिए मैं बता देता हूँ ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका का है ना, ये वाला भी दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को। तो ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के इस वाले मैच में मैंने गिव अवे के विनर्स निकाले हुए हैं। आई रिस्पॉन्डेड पे क्लिक करो और ये जितने भी विनर्स हैं सबका मैंने नाम देखिए आपके स्क्रीन के सामने दिखा दिया है, ठीक है। ये जितने भी बंदे विनर आ रहे हैं ना, रिक्वेस्ट है मेरी कि भाई नंबर अपने कमेंट कर दे, ताकि ऐसा ना हो कि फिर मैं मतलब बाद में आप बोलो कि भाई आपने तो प्राइज़ ही नहीं दिया, ऐसा होना नहीं चाहिए, ठीक है। और एक चीज़ ध्यान रखना कि अगर आप ये डीपी रिमूव कर देते हो ना तो फिर आपको प्राइज़ नहीं मिलेगा, ठीक है। जैसे अब इस बंदे ने डीपी रिमूव कर दी, इसका मतलब है ये विनर होके भी इसको कोई प्राइज़ नहीं मिलेगा।
ये होती है देखिए बेकार किस्मत, इसने ये विनर है लेकिन इसने डीपी हटा दी तो अब इसको प्राइज नहीं मिलेगा, ठीक है, इसको भी नहीं मिलेगा। जिसने भी डीपी हटा दी उसका गिव अवे कैंसिल है, ठीक है। बाद में ऐसा मत बोलना कि भाई मैं विनर हूँ, अगर आप लगा लेते हो तो भी कोई मतलब नहीं है, अगर आप लगा भी लेते हो ना अभी भी तो भी कोई मतलब नहीं है। रिमूव का मतलब है आप अपने आप बोल रहे हो कि मैं गिव अवे नहीं लेना चाहता हूँ। दो, दो विनर हो गए। अब तीसरा जो मैच था वो था इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का फाइनल मैच, तो इसमें भी मैंने दो बंदे सेलेक्ट किए हुए हैं, ठीक है। एक तो आई रिस्पॉन्डेड पे क्लिक करने के बाद देखिए एक तो यहाँ पे, एक तो ये रहा, मेरी कमेंट भी कोई लाइक कर दो, ठीक है, ये बंदा विनर एक। चलो देखो इसकी कमेंट कितनी शानदार लाइक हुई है, आपको समझ में आ गया होगा। और दूसरा ये है सबसे ज़्यादा लाइक वाला, मतलब जो कमेंट में सबसे ज़्यादा लाइक होते हैं ना वो, इसके अगर आपको लाइक दिख रहे हो तो दो सौ इक्यावन के समथिंग कुछ लाइक है, ठीक है। तो ये हो गए हमारे सारे विनर्स। अब बस इनको प्राइज़ देना है और वो तुरंत मिल जाएगा जैसे ये लोग अपने नंबर्स को कमेंट कर देंगे, ठीक है। और ऐसे ही इस मैच में भी गिव अवे है दस हज़ार का, जो मैंने आपको बता दिया है। और देखिए जो मैं कंडीशंस बताऊँ ना वो आप हटाया मत करो, क्योंकि अगर आप वो कंडीशंस को आ, मतलब फॉलो नहीं करोगे तो फिर भाई मैं कैसे आप लोगों को गिव अवे दूंगा। ऑब्वियस सी बात है, नॉर्मल चीज़ है बिल्कुल। तो कमेंट करने से पहले डीपी लगा लेना, ठीक है। अगर आपने डीपी नहीं लगा रखी वो चैनल की तो फिर भाई क्या ही मैं बोलूँ, फिर प्राइज़ नहीं मिलेगा, ठीक है। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, तेईस नवंबर है आज, ठीक है, पच्चीस नवंबर या पच्चीस तो ज़्यादा हो जाएगी, चौबीस नवंबर से पहले पहले अगर आपने नंबर कमेंट नहीं किए ना तो एक रुपया नहीं दूंगा, चाहे बाद में कितने भी कमेंट करो, ठीक है। पूरे दो दिन का टाइम है, तेईस का पूरा दिन और चौबीस का पूरा दिन। दो दिन में तो भाई आराम से बंदे कमेंट कर सकते हैं अपने नंबर। दो दिन तो क्या एक दिन में भी कर दे, मैं चलो कोई भूल जाए तो, है ना, ये सारी चीज़ें तो हो गया गिव अवे। ये गिव अवे का प्राइस भी ऐसे ही डिक्लेयर होता है, बस थोड़ा टाइम तो दिया करो। चलिए अब हम बात करते हैं टीम की। टीम की बात करने से पहले फाइनल टीम Telegram पे मिलेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में। जो भी ऐसे यूजर्स हैं जो ज्वाइन नहीं किए तो मेरे भाई आपका सबसे इंपॉर्टेंट काम है Telegram ज्वाइन करना। फाइनल टीम वहीं मिलेगी यार, पिच रिपोर्ट की कंडीशंस, जो भी रिपोर्ट आती है वो, बैटिंग ऑर्डर, सब कुछ वहीं मिलेगा। तो डिस्क्रिप्शन लिंक से जरूर ज्वाइन कर लेना। टीम देखते हैं, देखिए विकेट कीपिंग में मैथ्यू वेड, इंग्लिश, ईशान किशन, तीन बेहतर ऑप्शन है, तीनों बेस्ट ऑप्शन है। ईशान किशन अगर ओपन या वन डाउन आते हैं तो मैं कंफर्म लूंगा, और मैथ्यू वेड अगर ओपन आते हैं तो इनको लूंगा। मतलब जो बंदा टॉप ऑर्डर में आएगा इन तीनों में से मेरी टीम में वही होगा, और मैं फेवर करूंगा टीम इंडिया को, तो मैं अपनी टीम में लेने वाला हूं ईशान किशन को। बैटिंग सेक्शन में आने के बाद यहां से आपको ट्राविस हेड को पिक करना है, जिसकी फॉर्म अभी टीम ऑस्ट्रेलिया में सबसे बेहतरीन चल रही है।
सूर्य कुमार यादव टी ट्वेंटी का मिस्टर 360 भाई ड्रॉप करने का तो आप रिस्क बिल्कुल भी मत ले लेना। जायसवाल और गायकवाड़ को पिक किया हुआ है, स्मिथ को लूंगा अकॉर्डिंग टू कंडीशन, पहले बैटिंग आती है तो लूंगा और बॉलिंग आती है तो नहीं लूंगा। ऑलराउंडर सेक्शन में आने के बाद मैक्सवेल, अक्षर पटेल दो मस्ट नीडेड प्लेयर, शिवम दुबे तीसरा पैसर्स का भी काम करेगा और बैटिंग आने पे बैटिंग से भी, अगर आप चाहो तो इनको टीम के अंदर आराम से इंक्लूड कर सकते हो। Arshdeep Singh, Adam Zampa, slow wicket है थोड़ा सा तो जैम्पा इंपॉर्टेंट होगा। अ, उसके अलावा यहाँ से रवि बिश्नोई और प्रसिद्ध कृष्णा के अला-, देखिए एक चीज़ ध्यान देना, ये जो अभी आप प्लेयर देख रहे हो ना, मेरी टीम में 10 प्लेयर, ये लगभग मेरे फाइनल प्लेयर है। अब जो एक प्लेयर बचा हुआ है ना वो कैसे होगा वो मैं बता देता हूँ। मान लो टीम इंडिया करती है पहले बैटिंग, टीम इंडिया क्या करती है पहले बैटिंग, तो मेरी टीम में फाइनल प्लेयर होगा सीन एबट और वो होगा ना-, नाथन एलिस को लेना पड़ेगा यार, क्योंकि एलिस और एबट में से कोई एक ही ऑप्शन आएगा और एलिस एबट दोनों ही बेहतर है। तो फिर यहाँ से मुझे या तो और जिस किसी को ड्रॉप कर नहीं सकते तो फिर एक ही प्लेयर पिक करना पड़ेगा, एलिस को ड्रॉप करना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन बनता ही नहीं है। तो जब टीम इंडिया पहले बॉलिंग बैटिंग करेगी सॉरी, तो मेरी टीम ये रहने वाली है। क्या करेगी टीम इंडिया पहले बैटिंग, ठीक है। मान लो टीम इंडिया पहले और बैटिंग करेगी तो एबट को इसलिए लूँगा क्योंकि वो डेथ में आएगा, है ना। अब मान लो टीम इंडिया पहले बॉलिंग कर रही है तो अब मैं एबट को हटा के, एबट को मैं हटा दूंगा और मैं ले लूँगा यहाँ से स्टीवन स्मिथ को, ठीक है। वही एक कंडीशन वाइज टीम बनती है और फिर उसमें तो भाई अपन है ही बेटर, ठीक है। ये मेरी टीम है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात आती है तो मैक्सवेल से बेहतर कैप्टन मुझे नहीं लगता है कोई होगा, और उसका रीज़न ये तीन तीन लेफ्टी है और ब्रेक एकमात्र यही है। और वीसी की बात आती है, ट्राविस हेड जिसकी फॉर्म सबसे बेस्ट है, आप या तो उसके साथ जा सकते हो। दूसरे ऑप्शन होंगे आपके यशस्वी जायसवाल जो इंडियन टीम के ट्राविस हेड है, और फिर उसके अलावा फिर बॉलिंग अटैक में बिश्नोई वगैरह ऑप्शंस होंगे। मैं अगर अपनी बात करता हूँ तो मेरा वीसी रहेगा जायसवाल, और बाकी जो भी मेरी टीम में चेंजेस होंगे मैं Telegram पे आप लोगों को उस चेंज का इन्फॉर्म कर दूंगा। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इन्वेस्टमेंट मेरा तो देखिए ठीक ठाक सा रहेगा, मैं मतलब खेलूंगा इस मैच में, ठीक है। और फिर जो भी अपडेट होगा फिर उसके लिए तो Telegram है ही, लिंक डिस्क्रिप्शन में फटाफट से ज्वाइन कर लो, ठीक है। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। सारे गिव अवे मैंने क्लियर कर ही दिए, इस गिव अवे का भी प्राइज मिल जाएगा अगर आप विनर बनते हो तो, ठीक है। सब्सक्राइब कर लो, 3000 लाइक्स का टारगेट है पूरा करो, और तो फिर मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, ठीक है। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।